जिह्वा, जुबान, ये हमारे शरीर में घटने वाली कई घटनाओं का प्रतिबिंब है। ये बताती है हम अंदर से कैसे हैं, हमारे अंदर कौन सा रोग बढ़ रहा है, कौन सा रोग हो सकता है आने वाले समय में, सब बताती है। आपको बस समझना है कि क्या है अलग-अलग रोगों के लक्षण जो जीभ के माध्यम से हम जांच सकते हैं, समझ सकते हैं, पता कर सकते हैं। बड़ा सरल है ये, लेकिन ayurveda हमारा बहुत गहरा भी है, इतना आसान भी नहीं है, हजारों चीज़ें हैं। मैं कुछ जो ज़रूरी ज़रूरी हैं वो बताऊंगा आज जीभ के संदर्भ में कि आप कैसे पता करें जीभ के ऊपर हमारे घटने वाली घटनाओं को देख करके कि हम किस तरह से अंदर अंदर रोग से व्यग्रस्त हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं जीभ पे मैल जमती है, थोड़ा थोड़ा सफ़ेद परत, बहुत हल्की मैल कभी कभार जमना कोई गड़बड़ नहीं है, हो जाता है पानी की कमी से, कोई अंदर कब्ज रह जाए या थोड़ी बहुत आहार के अंश आंतों में छूट जाए तो उससे हो जाता है। लेकिन अगर आपने जीभ साफ करी, फिर कुछ देर के कुछ घंटों के बाद फिर से आपको, या आपने अन्न खाया, आहार लिया, भोजन किया, पर आपकी जुबान पे सफ़ेद परत जमती ही है, तो ये एक इशारा है कि आपकी आंतों में, पक्वाशय में कुछ अन्न के अंश रुके हुए हैं, सड़ रहे हैं, उन पर काम करने की ज़रूरत है। और दूसरा लक्षण है कि आपकी जीभा जो है वो बहुत ज़्यादा फैलने लगी है, चौड़ी होने लगी है। यानी बुज़ुर्गों को ज़्यादा, आप बूढ़े व्यक्तियों को देखेंगे तो उनकी जीभा तीखी नहीं होती, वो खोलते हैं जुबान जब बाहर निकालते हैं तो फैल जाती है, बहुत चपटी हो जाती है, आकार उसका काफ़ी, आप बाकी लोगों की जिह्वा से उनकी तुलना करेंगे तब आपको पता चलेगा कि उनकी जिह्वा काफ़ी जो है चौड़ी है। ये होता है मांसपेशियों की कमजोरी से। ज़्यादातर ये दर्शाता है दिमागी कमजोरी, दिमाग धीरे धीरे शिथिल हो रहा है, कमज़ोर हो रहा है। और दूसरा आंतों की अंदर जो आंतें भी तो मांसपेशियां ही है ना, वो भी कमज़ोर हो रही हैं, शिथिल हो रही हैं। शिथिल का मेरा मतलब है कि बहुत ज़्यादा जैसे एक्टिव होती हैं वो एक्टिव ना रहना, थोड़ा ढीली पड़ जाना, उसको हम शिथिल बोलते हैं। ये दूसरा लक्षण है। तीसरा लक्षण है जिह्वा का कांपना। कोई भी बुजुर्ग व्यक्ति ज़्यादातर या अधेड़ उम्र के व्यक्ति, कई बार बहुत बीमार या फिर बीमारी से निकला हुआ व्यक्ति जब जिह्वा को बाहर निकाल कर आपको दिखाएगा तो उसकी जीभ कांपेगी, फड़फड़ाएगी। दूसरा व्यक्ति अगर आप देखें, तीसरा देखें, तो आप सबकी जिह्वा जब चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा सबकी जिह्वा नहीं फड़फड़ा रही, तब जाकर आप पकड़ पाएंगे कि किसकी फड़फड़ा रही है। तो जिसकी जीभ फड़फड़ाती है, सामान्य भोजन में मिर्च का भोजन किया है उसके बाद नहीं, सामान्य तौर पे जब आप जांच करेंगे तो जिह्वा का फड़फड़ाना बताता है, इशारा करता है कि आपके अंदर दिमाग कमज़ोर है, दिमाग का नर्वस सिस्टम कमज़ोर है, उस वजह से उस व्यक्ति का हाथ या फिर इस तरह से इस तरह से रखेंगे तो वो भी कांपेगा, वो ज़्यादा देर या यूं ही कहे कि वो जल्दी कांपने लगेगा। बाकी सबका भी कांपता है, मांसपेशियां थकती हैं तो, लेकिन पहले कांपता है उसका, आंखें ज़्यादा फड़फड़ाती हैं ऐसे व्यक्तियों की, तो वो नर्वस सिस्टम की ऊपर काम करने की ज़रूरत है। चौथा लक्षण है जिह्वा का सूखना। जुबान जब सूखने लगे, ऐसा लगने लगे कि पानी तो पिया हुआ है फिर भी जिह्वा सूख रही है, पाँच मिनट किसी से बात कर रहे हैं फिर गला जिह्वा सूखने लगी है, ये इशारा करता है कि पहले शुरुआती तौर पे अगर ऐसा होता है तो माना जाता है कि पानी की कमी है, थोड़ा पी लीजिए, पानी पूरा हो, पेशाब सही आ रहा है, पानी भी सही पी रहे हैं, तब भी आपको जिह्वा अचानक सूखने लगे तो माना जाता है शरीर में गर्मी बढ़ रही है। हो सकता है गर्मी कब्ज रहने से बढ़ गई हो, पेट अच्छे से साफ नहीं हुआ, हो सकता है कुछ गर्म मसाले खा लिए हो, उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। यदि ऐसा भी ना हो तब माना जाता है कि जिह्वा सूखने के पीछे कारण या तो कोई भय है, डर है, या कोई बात मन में ऐसी है जो आपको कष्ट दे रही है। ये चीज़ ज़्यादा लंबे चले तो डिप्रेशन का भी सिम्टम बताती है, तो ये चीज़ आपको समझनी है। और पांचवें नंबर पर है जुबान का ज़रूरत से ज़्यादा लाल या सुर्ख होना। आप सामान्य दिनों में अपनी जिह्वा को देखते हैं या आप रोगियों की परीक्षा करते हैं, जिस तरह का रंग जिह्वा का होता है उससे थोड़ा सुर्ख जब भी ऐसा हो तो माना जाता है कि ये बहुमूत्रता का लक्षण है, या यूं कह सकते हैं कि पेशाब ज़्यादा आ रहा है ज़रूरत से। और अगर ऐसा नहीं है तो भी सावधान हो जाए वैद्य भाई बहन, ये दर्शाता है कि आने वाले समय में वो व्यक्ति अगर काम ना करे अपने शरीर पे तो बहुमूत्र रोग हो सकता है। ये था पांचवा लक्षण। छठा लक्षण है जिह्वा को बाहर निकालकर जब आप देखें तो बहुत नोकदार जिह्वा होना। ये सबकी नहीं होती, कुछ लोगों की बिल्कुल हल्की कर्व होती है आगे से, कुछ लोगों की बहुत चपटी होती है, कुछ ही लोग ऐसे होते हैं जिनकी जिह्वा जब वो बाहर निकालेंगे, खासकर बच्चों में, आप देखेंगे बहुत नोकीली होगी, या फिर आ, कुछ चंद लोग जो बहुत, जिनके मसल्स बड़े फ्लेक्सिबल होते हैं, तो ऐसी ये जिह्वा की नोक ज़्यादा ज़रूरत से होती है तो पता चल जाता है कि व्यक्ति एग्रेसिव, एग्रेसिव नेचर का है, एग्रेसिव दिमाग का है, थोड़ा जल्दी गुस्सा कर सकता है, थोड़ा हो सकता है चिड़चिड़ापन हो उसको। तो ये चीज़ देखने वाली है। आप जब आपको रोज़ रोज़ देखेंगे ना, आपको कोई मुश्किल नहीं आएगी, आप तुरंत पकड़ लेंगे चीज़ों को। शुरू में लगता है कि अरे मैं ये तीस चीज़ें याद रखूं, ये भी बीस चीज़ याद रखूं, याद रखना बहुत कठिन है चीज़ों को। प्रैक्टिस कर लें यदि आप, तो आपके लिए हर चीज़ सुलभ है। तो आपने जिह्वा की नोक देखी, आपको पता चल जाएगा, तो आप पूछ सकते हैं कि भाई थोड़ा गुस्सा ज़्यादा आता है क्या, थोड़ा चिड़चिड़ापन तो नहीं है, तो बता देगा वो कि हाँ। यही चीज़ें तो बचा बताती हैं व्यक्ति को, वैद्य को याद कराती हैं कि उसे पूछना है। हर वैद्य नाड़ी वैद्य नहीं होता और हर समय नाड़ी नहीं देखी जा सकती। कई बार हमें निदान करना होता है बाहर से। तो ये एक बहुत बढ़िया तरीका है जिह्वा के देख करके आप बता सकते हैं। उसके बाद अगला है कि आप सातवां है जिह्वा पर अलग अलग रंग के धब्बे पड़ जाना, कहीं पे नीला, कहीं पे थोड़ा बैंगनी, या फिर कई बार जिह्वा पे थोड़ा निशान पड़ जाते हैं। ये बताता है कि आंतों में जलन हो रही है, सड़न हो रही है और पेट में कहीं ना कहीं जख्म है। तो ये चीज़ हो ही ऐसा मैं नहीं कहता, कई बार उस अंग पे उसका रिफ्लेक्शन नहीं आता, कहीं और आता है, लेकिन कई बार दूसरे अंग पे ना आके इस अंग पे आ जाएगा। तो ये कहना कि भाई जिह्वा पे धब्बे हैं और अंदर जख्म है, बिल्कुल सही है, लेकिन ये कहना कि जख्म बाहर धब्बे नहीं है तो इसका मतलब जख्म भी नहीं है, ये गलत है। इसलिए कई कई केसेस में देखा जाता है कि जिह्वा थोड़े निशान स्कार पड़ रहे हैं अलग अलग रंग के, तो बताया जाता है कि आंतों में गर्मी बढ़ गई है, थोड़े छाले हो गए हैं या शुरुआत ही हो गई है, ये चीज़ है। और आठवें नंबर पर है जिह्वा पे थोड़ा कांटे निकल आना। बच्चों में आपने देखा होगा बच्चों की जुबान पक जाती है, उसको हम बोलते थे जुबान पक गई है, तीखे तीखे कांटे आ जाते हैं बाहर, जो टेस्ट बड्स होते हैं वही सूज जाते हैं, तो बाहर निकल आते हैं जो, तो उंगली लगा के खुद को ऐसे दानेदार महसूस होता है। ये बताता है कि इस पेट में आंतों में गर्मी है, कब्ज भी हो सकती है इसी की, क्योंकि अंदर गर्मी हीट बनती है, एक तो पेट साफ नहीं हुआ, एक विटामिन सी और पानी की कमी हो जाती है ज़्यादातर, तब ऐसा होता है, जुबान पकती है। गर्म दवाइयाँ, गर्म ऐसे कोई काढ़े पेय या कोई ऐसी चीज़ें हम ज़्यादा ड्राई फ्रूट खा लें तब भी ये पक जाती है। तो ये गर्मी को, आंतों की गर्मी को कम करने की ज़रूरत है। थोड़ा इसमें हरड़ आदि का सेवन, थोड़ा हरड़ का मुरब्बा, थोड़ा एक बार पेट साफ कराने की ज़रूरत है इसमें। विटामिन सी के लिए थोड़ा आंवला खा लिया जाए, नींबू पानी पी लिया जाए, मौसमी चूस लिया जाए, खूब सारा आ, फल और सलाद ले लिया जाए तो ये काम करता है। ये मैंने यूं ही बता दिया साथ में, हालांकि मैं सिर्फ लक्षणों पे बात कर रहा हूँ। नौवें नंबर पर है जीभा पर कांटे भी निकल आना, थोड़े दाने भी निकल आना, साथ ही साथ जीभा मैली भी हो जाना, दोनों चीज़ें एक साथ हो जाना। ये बताता है कि अंदर बुखार है शरीर में, इस पे काम करने की ज़रूरत है। ऐसे ही मैंने एक एक लक्षण बता रहा हूँ, कई बार दो दो तीन तीन एक साथ भी होते हैं, तो आप मान सकते हैं कि वह भी रोग है दूसरा भी है। तो कई कई बार दोनों को लक्षण मिलकर के कोई अन्य लक्षण भी बनता है। वो बहुत विस्तृत जानकारी है, मैं कभी फिर बताऊंगा, लेकिन अभी मैं बताता हूँ कि जिनकी जिह्वा थोड़ी नीली पड़ जाए उन्हें हृदय रोग की संभावना या हृदय कमज़ोर होता है। हृदय में कई बार ऐसा देखा जाता है कि कई बार बच्चों को ज़्यादातर छेद होता है हृदय में, उनको सांस भी चढ़ता है, उनको जुबान भी नीली रहती है। ये बताता है कि हृदय रोग है। और अगर जिह्वा थोड़ी ज़रूरत से ज़्यादा डार्क होने लगे, काली पड़ने लगे, कई बार नीचे से पड़ती है शुरुआत में, बाद में ऊपर से पड़ती है, ये लीवर में होने वाले रोग का, लीवर में होने वाली गर्मी का, लीवर की खराबी का लक्षण है। ये आपको समझना है। अंत में दो लक्षण ऐसे बताऊंगा कि जैसे जीभ एक तरफ चली जाए तो या तो पैरालिसिस होगा, आने वाला है, या फिर पैरालिसिस उसको है। दोनों ही स्थितियों में अगर कोई पेशेंट आकर आपको बताए कि मेरी जीभा बीच में नहीं रहती, सेंटर में नहीं रहती, साइड पे चली जाती है, तो तुरंत ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत है, तुरंत उस पर ध्यान देने की ज़रूरत है, उसको पैरालिसिस हो सकता है। अंत में मैं बता दूं कि जिनकी जिह्वा पे हल्के हल्के जख्म रहे, कोई ना कोई जख्म होता रहे, चाहे वो दांत लगने से हो गया लेकिन ठीक ना हो, और अगर ठीक हो जाए तो अच्छी बात, लेकिन जख्म रहें थोड़े थोड़े, तो ये बताता है कि रक्त विकार है। रक्त विकार में डायबिटीज़ भी हो सकती है, रक्त विकार में हो सकता है खून गंदा हो, खून में स्किन का रोग प्रॉब्लम करने का कोई तत्व या कोई विष घुला हुआ हो, उसे निकालने की ज़रूरत है, खून की सफाई की ज़रूरत है। तो जख्म होना गलत होता है जीभ पर। इसके बाद अंत में मैं कह देना चाहता हूँ कि इसके लक्षण तो बहुत हैं। कई बार शीशे जैसी हो जाती है जुबान, कई बार काली बहुत पड़ जाती है, ऐसे बहुत सारे अन्य अन्य कई लक्षण हैं जो कि बताते हैं कि घातक रोग हो, होगा कोई व्यक्ति को, ना ठीक होने वाला, तुरंत उसको बहुत ज़्यादा मेडिकल ऑब्जर्वेशन की ज़रूरत है। लेकिन ये डरने की भी बातें नहीं होती, थोड़ा बहुत हर किसी के अंदर कुछ ना कुछ रोग तो होता ही है। अब आप अपनी जीभ चेक करें और आप कहें मैं तो बस अब बहुत बीमार हूँ, मुझे तो बहुत रोग है, ऐसा नहीं है। छोटे छोटे लक्षण अगर आपने जानने के मैंने आपको बताए हैं तो आप उससे डरे नहीं। मेरा आपको जानकारी देने का मकसद आपको आपके अंदर वो चीज़ें भर देना नहीं है कि जिसके बाद आप डरे ही रहें। वही हर व्यक्ति अपना वैद्य खुद बने, चीज़ों को सीखे, समझे, और जिनको ये चीज़ें नेगेटिव इम्पैक्ट देती हैं उनको बिल्कुल नहीं सुननी चाहिए, ये भी मैं हिदायत करना चाहता हूँ। और जिन वैद्य भाई बहनों को, वैसे तो वो हर वैद्य भाई बहन अपने शिक्षा काल में पढ़ते ही हैं, लेकिन मेरा बताने का मकसद है उनको एक रिवीजन हो जाए, मेरी भी जानकारी मैं अपने तक ना रखूं, आपको आगे दूं, और जिनको शौक है वो घर बैठे नई नई चीज़ें सीखें। आपको कैसी लगी जानकारी नीचे बताइएगा। और आनंदम ayurveda जो मैंने आपके लिए शुरू किया है, जिसके जीवन उपयोगी उत्पाद वो कौन कौन से उत्पाद हैं वो सब आपको मिल जाएंगे zaimboo.in पर, और आप जाकर के anandam ayurveda dot com पर भी हमारे उत्पाद प्राप्त कर सकते हैं। अब हम धीरे-धीरे अपने स्टोर्स खोल करके, क्लिनिक खोल करके भी वहाँ भी आपको उपलब्ध करा रहे हैं। Anandam ayurveda स्टोर्स आउटलेट्स आप देख लीजिए गूगल पर, इंटरनेट पर सर्च करके कहाँ है आपके नज़दीक, वहाँ जाकर आप प्राप्त कर सकते हैं। आपने मुझे सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलूंगा एक नई जानकारी के साथ। मैं nityanandam shree लेता हूँ आपसे विदा। नमस्कारम। क्या कोई खाने की चीज़ ऐसी है जो एक साल के बच्चे से लेकर के सौ साल के बुजुर्ग व्यक्ति को दी जा सके? जी हाँ, मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ Anandam ayurveda के द्वारा बनी, यानी मेरे द्वारा बनाई गई मल्टीग्रेन खिचड़ी। इसमें जितने भी मिलेट्स या अनाज हैं वो एज्ड हैं, यानी एक सीज़न बाद के लिए गए हैं ताकि उसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स ना बढ़े, डायबिटीज़ ना बढ़े, मोटापा ना बढ़े, जल्दी पच जाए। और इनको रोस्ट भी किया गया है ताकि खाने में स्वाद ज़्यादा आए और हल्का रहे पचने में, पेट में दर्द ना हो बच्चों को भी। और मूंग ताज़ी ली गई है इसमें ताकि खून ज़्यादा बढ़े, मूंग पुरानी नहीं होनी चाहिए। और बहुत सारी इसमें मसाले, खड़े मसाले भी हैं। कभी आप सादा नमक डाल के भी इसे बनाएंगे तो बहुत आनंद आएगा। आप इसे दिन में कभी भी खा सकते हैं, किसी भी समय। बहुत ही पाचक और बलवर्धक है।